बच्चों, मैं आपसे इसके पिछले वाले भाग में बात कर रहा था कक्षा छः की इतिहास पाठ्य पुस्तक है अध्याय संख्या चार की, जिसमें हमने देखा बच्चों कि वेदों की संख्या कितनी थी? चार, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद। वहीं हमने देखा बच्चों इन चारों वेदों में जो सबसे प्राचीन वेद था वो था अपना ऋग्वेद। और ऋग्वेद के अंतर्गत जो वार्तालापों का प्रार्थनाओं के रूप में जो संकलन किया गया है उनको हम सूक्तों के नाम से जानते हैं, जिसमें विश्वामित्र और सतलज और व्यास नदियों के बीच में जो वार्तालाप था उसका हमने अध्ययन किया। वहीं बच्चों इसके आगे के भाग में हमने देखा कि जो वेदों का जीवन था और वैदिक सभ्यता के जो लोग थे उनमें किस प्रकार से सामाजिक रूप से विभिन्न प्रकार की जो असमानताएं मौजूद थी उनका हमने ब्रह्मगिरी और इनाम गांव की सभ्यता, वहां से निकली कब्रों और उनके जो कंकाल थे उनके अध्ययन के द्वारा ये स्पष्ट किया कि उन लोगों में भी सामाजिक रूप से विभिन्न प्रकार की जो असमानताएं थी वो मौजूद थी। वहीं बच्चों आज हम बात करेंगे इस अध्याय अर्थात अध्याय संख्या पांच की, जिसका नाम है राज्य, राजा और एक प्राचीन गणराज्य, जिसका हम देखेंगे बच्चों परिचय और वर्ण क्या होते हैं उनके बारे में। सबसे पहले बात करते हैं बच्चों चुनाव के दिन नाम से एक अपनी पुस्तक में सबसे पहले पेज पे क्या दी गई है, कहानी दी गई है, जिसमें एक शंकर नाम का बच्चा है और वो बच्चा देखता है बच्चों सुबह सुबह उठते ही कि नाना और नानी जी उसके जो है वो वोट डालने के लिए जा रहे थे। दरअसल बच्चों वे चुनाव केंद्र पर सबसे पहले पहुंचना चाहते थे, इसलिए वो सुबह जल्दी जल्दी जा रहे थे। लेकिन शंकर ने सोचा कि आखिर नाना और नानी जी जो हैं वो वोट डालने के लिए आखिर इतने उत्साहित क्यों नजर आ रहे हैं। तो शंकर ने नाना जी से पूछा और नाना जी ने शंकर से कहा कि आज हम अपने शासकों का चुनाव करने जा रहे हैं। तो बच्चों यहाँ पे एक प्रश्न निकल कर आता है कि वर्तमान में जब शासकों को मतदान प्रक्रिया के द्वारा चुना जाता है तो प्राचीन भारत के इतिहास में या अतीत में इन शासकों या राजाओं का किस प्रकार से चुनाव होता था और किन-किन प्रक्रियाओं के द्वारा होता था, क्या ये प्रक्रियाएं एक समान थी या फिर इन प्रक्रियाओं में विभिन्न प्रकार की जो भिन्नताएं हैं वो मौजूद थी। तो इसी का अध्ययन हम इस अध्याय में करेंगे। कुछ लोग शासक कैसे बने। तो बच्चों बात करें कि शासक बनने की जो प्रक्रिया है वो लगभग पिछले जो 60-70 वर्षों में हम देखें तो एक जो मतदान की प्रक्रिया होती है चुनाव की, उसके द्वारा किसका चुनाव किया जाता है, शासकों का चुनाव किया जाता है जो वर्तमान में प्रचलित है। लेकिन बच्चों बात करें कि ऋग्वैदिक काल की, तो उसमें कुछ राजा जन या लोगों के द्वारा चुने जाते थे। वहीं बात करें 3000 वर्ष पहले की, तो राजा बनने की इस प्रक्रिया में क्या नजर आते हैं बच्चों, कुछ परिवर्तन दिखाई देते हैं।
कुछ लोग बड़े बड़े यज्ञों, यहाँ पे बच्चों एक शब्द है बड़े बड़े यज्ञों, इनका आयोजन करके राजा के रूप में स्वयं को क्या कर रहे थे, प्रतिष्ठित कर रहे थे। अर्थात बच्चों इस समय क्या है कि ऋग्वेद में क्या है, कुछ राजा तो क्या है लोगों के द्वारा चुने जा रहे हैं, लेकिन 3000 वर्ष पहले की बात करें तो ये लोग क्या कर रहे हैं कि बड़े बड़े यज्ञ कर रहे हैं और इन यज्ञों के आयोजन के द्वारा ये खुद को क्या स्थापित कर रहे हैं, राजा के रूप में प्रतिष्ठित कर रहे हैं। तो देखें बच्चों ये यज्ञ कौन सा है और ये किस प्रकार से आयोजित होता था। तो इस यज्ञ का नाम है बच्चों अश्वमेघ यज्ञ। अश्वमेघ यज्ञ में बच्चों ये होता था कि यह एक प्रकार का यज्ञ आयोजन था जिसमें एक घोड़े को राजा के लोगों की देखरेख में स्वतंत्र विचरण करने के लिए छोड़ दिया जाता था। इसमें बच्चों राजा के द्वारा अपने लोगों की देखरेख में एक घोड़े को स्वतंत्र खुले में छोड़ दिया जाता था। यह घोड़ा जहां भी विचरण करता और जहां तक बिना रुकावट के विचरण करता वहां तक इस राजा का क्या होता, राज्य स्थापित होता जाता। देखें बच्चों इसमें दो तरह की कंडीशन आएगी कि इस घोड़े को किसी दूसरे राजा ने यदि रोका तो उस राजा को अश्वमेघ यज्ञ करने वाले इस राजा से क्या करना पड़ेगा, युद्ध करना पड़ेगा, लड़ाई लड़नी पड़ेगी। वहीं बच्चों दूसरी बात देखें कि यदि इन्होंने इस घोड़े को जाने दिया तो इसका अर्थ होता था कि अश्वमेघ यज्ञ करने वाला राजा क्या है, इस राजा से अधिक शक्तिशाली राजा है। और जो ये राजा होते थे इन सभी राजाओं को अश्वमेघ यज्ञ करने वाला राजा इस यज्ञ के अंतर्गत इनको आमंत्रित करता था और ये सभी राजा अश्वमेघ यज्ञ करने वाले राजा के लिए विभिन्न प्रकार के उपहार लेकर जाते थे। तो देखते हैं अश्वमेघ यज्ञ में इनका किस प्रकार से क्या योगदान है। तत्पश्चात इन राजाओं को यज्ञ में क्या किया जाता था, आमंत्रित किया जाता था, बुलाया जाता था। यह यज्ञ विशिष्ट पुरोहित होते थे, उनके द्वारा क्या करवाया जाता था, संपन्न करवाया जाता था। और यह यज्ञ संपन्न करवाने के बदले इन पुरोहितों को राजा क्या देते थे बच्चों, उपहारों से सम्मानित करते थे, इनको पुरस्कार दिया जाता था इन पुरोहितों को यज्ञ करवाने के बदले में। अश्वमेघ यज्ञ करने वाला राजा अत्यधिक शक्तिशाली राजा माना जाता था और यज्ञ में आमंत्रित सभी राजा उसके लिए क्या लेके आते थे, उपहार लेके आते थे, जिसके बारे में हमने अभी बात की। इन सभी अनुष्ठानों में राजा का स्थान होता था बच्चों मुख्य। इन सभी अनुष्ठानों में और यहाँ पर जो मुख्य स्थान है, मुख्य भूमिका है, वो किसकी है, राजा की है। इसलिए राजा को एक विशेष आसन के ऊपर बिठाएंगे और यह आसन सामान्यतः बच्चों सिंह नामक जो जानवर है उसकी खाल से बनाया जाता था। जो सिंह नामक जो जानवर है उसकी खाल से बनाया जाता था, इसलिए इसको सिंहासन भी बोला जाता है। और यह एक प्रकार का विशेष आसन होता था और यह केवल राजा के लिए ही होता था। अब देखें बच्चों, युद्ध के समय राजा का सारथी ही उसका क्या होता था, सहचर होता था। सारथी के कुछ कार्य होते थे। देखें बच्चों कि यज्ञ के अवसर पर वह राजा की जो विजय होती थी और जो राजा के अन्य गुण होते थे उनका क्या करता था? गान करता था, बखान करता था। ये कार्य किसके होते हैं? राजा का जो सारथी होता था उसके होते थे। वैश्य जैसे सामान्य लोग भी इस यज्ञों में क्या लाते थे? राजा के लिए उपहार लेकर आते थे, जिन्हें पुरोहित क्या मानते थे? शूद्र मानते थे। अर्थात जो चार वर्ण हैं, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र। अब बच्चों ये भी उपहार लेके आ रहे हैं, ये भी ला रहे हैं और ये इन यज्ञों का क्या करा रहे हैं? अनुष्ठान करवा रहे हैं। लेकिन इन शूद्रों को पुरोहितों के द्वारा कई कई यज्ञों में, अनुष्ठानों में शामिल नहीं किया जाता था, क्योंकि इनको क्या समझा जाता था बच्चों? अपवित्र समझा जाता था। इसीलिए इनको क्या होती थी? यज्ञ में अनुमति नहीं होती थी। और ये वैसे लोग भी राजा के लिए क्या लेके आ रहे हैं? उपहार लेके आ रहे हैं। अब देखें बच्चों, समाज जो है वो एक व्यवस्था थी जो जन्म के आधार पर आधारित थी और उसी व्यवस्था के आधार पर इस समाज को चार भागों में बांटा, जिसमें पहला है ब्राह्मण, दूसरा है क्षत्रिय, तीसरा है वैश्य, चौथा और अंतिम था वो था बच्चों शूद्र। अब देखें कि जो इस समाज की जो व्यवस्था को इस प्रकार से विभाजित किया गया है, इसको जन्म के आधार पर माना जाता है शुरू में, और इसमें सभी के अपने अपने काम होते हैं और सभी केवल वही काम करेंगे जिस वर्ण में उनका जन्म हुआ है। तो ब्राह्मण के क्या काम है बच्चों? ब्राह्मण के काम देखें तो वेदों का अध्ययन करना और अध्यापन करवाना, और दूसरा काम होता था इनका मुख्य यज्ञों और विभिन्न प्रकार के जो अनुष्ठान होते थे उनका आयोजन करवाने का काम किसका हो रहा है बच्चों? केवल और केवल ब्राह्मणों का काम है। वहीं दूसरे पे देखें तो वो है क्षत्रिय वर्ण, और क्षत्रिय वर्ण का कार्य है कि युद्ध करना और लोगों की रक्षा करना, यही इसका क्या है? वर्ण धर्म है। वर्ण धर्म से तात्पर्य बच्चों, जिस वर्ण के अंतर्गत जिसका जन्म हुआ है उसको उसी वर्ण से संबंधित जो कर्तव्य और कार्य है उनको निभाना पड़ेगा। वहीं बच्चों आगे देखें कि जो वैश्य है और तीसरा वर्ण है, ये क्या होते थे? कृषक, पशुपालक और व्यापारी इत्यादि प्रकार की क्रियाएं किन के द्वारा की जाती थी? वैश्यों के द्वारा की जाती थी। वहीं बच्चों जो सबसे अंतिम वर्ण है वो है शूद्र, और इन शूद्रों का कार्य होता था जो ये तीन वर्ण है, ब्राह्मण, क्षत्रिय और वैश्य, इन तीनों वर्णों की क्या करना, केवल और केवल एकमात्र कार्य था इन तीनों वर्णों की सेवा करना, और इन शूद्रों को अपवित्र भी समझा जाता था। वर्णों में इन्हें अंतिम स्थान प्राप्त था और इनका काम क्या होता था? अन्य तीनों वर्णों की सेवा करना ही इनका काम होता था। तो बच्चों इस प्रकार से देखते हैं कि ये जो संपूर्ण सामाजिक संरचना है ये चार भागों में विभाजित कर दी, और इनके विभाजन का आधार क्या था बच्चों?
इनके विभाजन का आधार था जन्म, अर्थात इसको जन्म के आधार पर विभाजित किया गया चार भागों में, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र। आगे हम देखेंगे कि बच्चों इसमें क्या हो रहे हैं, विभिन्न प्रकार के असंतोष उत्पन्न होंगे इस व्यवस्था में और इसमें धीरे-धीरे जटिलताएं उत्पन्न हो जाएगी और धीरे-धीरे इन जटिलताओं के उत्पन्न होने से समाज एक नए परिवर्तन की ओर अग्रसर होगा। अब देखें जो क्षत्रिय और वैश्य है इनको यज्ञ करने का अधिकार भी प्राप्त था। वहीं बच्चों बात करें महिलाओं की, शूद्रों की, इनको कोई भी अनुष्ठान करने का अधिकार नहीं था, साथ ही इन्हें वेदों के अध्ययन का भी अधिकार नहीं था। अर्थात बच्चों बात करें कि जो महिला वर्ग है और शूद्र वर्ण है, शूद्र वर्ण और महिला वर्ग, इन दोनों को ही क्या था कि वेदों के अध्ययन करने का अधिकार इनको प्राप्त नहीं था और इनको किसी भी अनुष्ठान को भी करने का अधिकार इनके पास नहीं था। पुरोहितों के अनुसार सभी वर्णों का निर्धारण किसके आधार पर हो रहा है बच्चों? जन्म के आधार पर होता है। पुरोहितों ने कह दिया कि जो सभी वर्ण है उनका एकमात्र आधार क्या है? जन्म। बाद में कुछ लोगों को अछूत भी माना जाने लगा और जिसमें कुछ शिल्पकार, शिकारी और भोजन संग्राहक लोग क्या थे, शामिल थे। इनके साथ साथ में बच्चों जो शवों को दफनाने और जलाने वाले लोग थे इनको भी क्या माना जाने लगा, अछूत माना जाने लगा। और इनसे जो संपर्क स्थापित होते थे इन संपर्कों को भी अपवित्र माना जाने लगा। तो इस प्रकार से देख रहे हैं कि यहाँ पर जो ये वर्ण व्यवस्था है उसके अंदर हमें बच्चों क्या दिख रही है, जटिलताएं दिख रही है कि समाज के कुछ वर्गों को और कुछ लोगों को क्या माना जा रहा है, यहाँ पर अपवित्र माना जा रहा है, अछूत माना जा रहा है। इनसे समाज में क्या है कि बच्चों विभिन्न प्रकार की जटिलताएं उत्पन्न हो जाएगी और समाज में एक नए परिवर्तन की ओर समाज क्या होगा, अग्रसर होगा। कई लोगों ने इस वर्ण व्यवस्था को स्वीकार नहीं किया। अब देखें बच्चों धीरे धीरे इस वर्ण व्यवस्था का यहाँ पर क्या हो रहा है, विरोध हो रहा है। अब विरोध और परिवर्तन किस प्रकार से हो रहा है, देखें कि कई लोग इस वर्ण व्यवस्था को स्वीकार नहीं करे। वहीं देखें कि जो कुछ राजा है वो स्वयं को पुरोहितों से भी श्रेष्ठ मानने लगे। वहीं कुछ लोग जो जन्म के आधार पर ये वर्ण व्यवस्था थी इसको क्या मानते थे, सही नहीं मानते, अर्थात इसको गलत मानते थे कि वर्ण के जो निर्धारण का आधार है वो जन्म नहीं होना चाहिए बल्कि क्या होना चाहिए, कर्म होना चाहिए। अर्थात जो व्यक्ति अपनी विशेषता और गुणों के आधार पर जो कर्म कर सकता है वो उसी वर्ण में माना जाना चाहिए। इस प्रकार से यहाँ पर वर्ण व्यवस्था का विरोध देखने को मिल रहा है। कुछ लोग व्यवसाय के आधार पर लोगों के बीच में जो भेदभाव था इसको उचित नहीं समझते थे। ये लोग चाहते थे कि अनुष्ठान संपन्न करने का अधिकार किसके पास हो, सभी के पास अनुष्ठान करने का अधिकार हो।
इस प्रकार से जो छुआछूत की आलोचना होने लगी और भारतीय उपमहाद्वीप का एक क्षेत्र देखें कि वो है पूर्वोत्तर क्षेत्र। इसमें सामाजिक और आर्थिक रूप से असमानताएं काफी कम हो रही है यहाँ पर। और यहाँ पर बच्चों देखेंगे कि पुरोहितों का प्रभाव जो है वो क्या हो गया है, कम हो गया है। भारत के जो पूर्वोत्तर और उपमहाद्वीप के पूर्वोत्तर के जो क्षेत्र है यहाँ पर पुरोहितों का प्रभाव क्या दिख रहा है, धीरे धीरे कम दिखाई दे रहा है। तो इन जटिलताओं के फलस्वरूप समाज में क्या आ रहा है बच्चों, परिवर्तन आ रहा है। तो बच्चों इस प्रकार से हमने इस भाग में देखा कि जो प्राचीन और अतीत में जो अपने राजा और शासक हैं वो किस प्रकार से अपने को राजा के रूप में प्रतिष्ठित कर रहे हैं और एक अश्वमेध यज्ञ नामक बड़े यज्ञ का अनुष्ठान और आयोजन करके उनके अधीन जो राजा होते थे उनको उपहारों सहित वहां पर आमंत्रण दिया जाता था। वहीं देखा कि जो समाज है वो जन्म के आधार पर जो आधारित एक व्यवस्था है वर्ण व्यवस्था, उसके अंतर्गत चार भागों में ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र में विभाजित की गई थी। और इस वर्ण व्यवस्था में जटिलता के फलस्वरूप ये विभिन्न प्रकार के जो परिवर्तन हैं उनको हमने इस प्रकार से देखा। बच्चों इसके अगले भाग में मैं आपसे बात करूंगा जनपद और महाजनपदों के बारे में। तब तक के लिए धन्यवाद।